हेलो दोस्तों, तो दोस्तों एग्ज़ाम कैलेंडर कभी भी आ सकता है, इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करें। और इस सिलसिले में आज हम आपके लिए कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लाए हैं जो कि प्रीवियस एग्जामिनेशन से रिलेटेड है, जो कि IAS JKAS के एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया था मिशन यूथ के अंडर। ऑलरेडी मैंने इस Question Paper के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस किया है। मैं चाहूँगा कि आप वो क्वेश्चन ज़रूर देखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको उन क्वेश्चन से आने वाले एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। तो चलिए जी देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। यहाँ पर ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो दोस्तों क्वेश्चन है, which herb is being cultivated in Jammu and Kashmir as the part of aroma mission. आपको बताना है एरोमा मिशन के अंडर में जम्मू कश्मीर में इनमें से किस हर्ब को कल्टिवेट किया जा रहा है। ऑप्शन है आपके पास लेवेंडर, पार्सले, मिंट या फिर बेसिल। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट ए, लेवेंडर को कल्टीवेट किया जा रहा है जम्मू कश्मीर में एरोमा मिशन के अंडर। तो याद रखें कि इंडिया में एरोमा मिशन को जम्मू कश्मीर से ही स्टार्ट किया गया और इसको लेवेंडर मिशन या इसको पर्पल रिवोल्यूशन भी कहा जाता है। दोस्तों याद रखें कि सी एस I R ने इस मिशन को 2016 में लॉन्च किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following lakes is not associated with Jhelum river. आपको बताना इनमें से किस लेक का ताल्लुक झेलम रिवर के साथ नहीं है। ऑप्शंस हैं डल लेक, निगी लेक, मानसर लेक या फिर वुलर लेक। दोस्तों अगर आपको आंसर पता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपना अपना आंसर ट्राई करें, देखते हैं किस किस का आंसर सही होता है। झेलम रिवर के साथ इनमें से किस लेक का ताल्लुक नहीं है। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, मानसर लेक। दोस्तों यहाँ पर ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि मैंने lakes of Jammu and Kashmir पर एक पूरी वीडियो सीरीज़ बनाई है डिटेल्ड, आप वो ज़रूर चेक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which day is celebrated as the international day of forest. आपको बताना है इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट कब मनाया जाता है। ऑप्शन है आपके पास twenty first March, fifteenth January, twentieth July या फिर टेंथ जून। तो बहुत ही आसान से क्वेश्चन है, ये सभी को पता ही होगा। इसका आंसर रहेगा पार्ट ए, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को मनाया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट। दोस्तों याद रखें कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने नवंबर 28, 2012 को ये डिसाइड किया कि इस दिन को मनाया जाए और इसके बाद 2013 में पहली बार 21 मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट के तौर पे मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following is not a search engine. आपको बताना है कि इनमें से सर्च इंजन कौन सा नहीं है। ऑप्शंस हैं गूगल, बिंग, वुल्फ्रेम अल्फा या फिर डक डक गो। तो असल में जो इसका आंसर रहेगा वो रहेगा नन ऑफ these, क्योंकि दोस्तों जब हम गूगल की बात करते हैं तो गूगल भी एक सर्च इंजन है, बिंग भी एक सर्च इंजन है। इसी तरह जब हम वुल्फ्रेम अल्फा की बात करते हैं तो ये भी एक तरह का सर्च इंजन ही है जो आपके मुख्तलिफ तरह की क्वेश्चंस या फिर क्वेरीज रहते हैं उनका ये आंसर प्रोवाइड करता है। इसी तरह जो डक डक गो है ये भी एक तरह का सर्च इंजन ही है। तो इस क्वेश्चन में मेरी तरफ से जो आंसर है वो रहेगा none of these. Next question देखते हैं, Mount Kilimanjaro which was seen in the news recently is located in which country. आपको बताना है कि माउंट किलिमंजारो ये कहाँ पर आता है, किस मुल्क में आता है। ऑप्शन है आपके पास तंजानिया, इटली, जर्मनी या फिर कीनिया। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा पार्ट ए, तंजानिया में है माउंट किलिमंजारो। दोस्तों याद रखें कि माउंट किलिमंजारो ये अफ्रीका की हाईएस्ट माउंटेन पीक है और इसको रूफ टॉप ऑफ अफ्रीका भी कहा जाता है। तो इसके अलावा ये भी याद रखें कि माउंट किलिमंजारो में तीन वॉल्केनो कोन्स आते हैं, जिनमें से एक का नाम है कीबो, दूसरे का नाम है मेवेंजी, तीसरे का नाम है सिहिरा। तो ये तीन वॉल्केनिक कोन्स हैं जो कि माउंट किलिमंजारो में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jim Corbett National Park which was seen in the news recently is located in which state. आपको बताना था कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क ये इंडिया की किस स्टेट में आता है, उत्तराखंड, बिहार, वेस्ट बंगाल या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा पार्ट ए, उत्तराखंड। दोस्तों जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है इंडिया की, क्योंकि ये इंडिया की फर्स्ट नेशनल पार्क है और इसको इस्टेब्लिश किया गया था 1936 में। दोस्तों पहले इस नेशनल पार्क का नाम हैली नेशनल पार्क था और इसके बाद 1956 में इसका नाम बदल करके रखा गया कॉर्बेट नेशनल पार्क। दोस्तों इसके अलावा ये भी याद रखें कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क ये रॉयल बंगाल टाइगर के लिए मशहूर है और ये नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में आती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Baldev Prakash has been appointed as the managing director and CEO of which bank. आपको बताना था कि बलदेव प्रकाश को इनमें से किस बैंक का मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बनाया गया। ऑप्शन है आपके पास IDBI bank, Indian bank, central bank of India या फिर जम्मू एंड कश्मीर बैंक। तो इसका जो आंसर रहेगा वो है part D, Jammu and Kashmir bank. Next question है, which of the following is a nuclear powered submarine of India. आपको बताना है कि इनमें से इंडिया का कौन सा सबमरीन न्यूक्लियर पावर्ड है। ऑप्शन है आपके पास INS Kalvari, आईएनएस शंकुल, आईएनएस अरिहंत या फिर आईएनएस सिंधु विजय। दोस्तों अगर आपको आंसर पता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर ट्राई कर सकते हैं। इंडिया का न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन इनमें से कौन सा है? इसका सही आंसर रहेगा part C, INS Arihant India का न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है। दोस्तों ये भी याद रखें कि इंडिया का दूसरा न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है, उसका नाम है आईएनएस अरिघात। तो ये भी याद रखें INS Arighaat. Next question, fire temple is the place of worship of which of the following religion. आपको बताना है फायर टेम्पल इनमें से किस रिलीजन की इबादत करने की जगह है जहां पर लोग पूजा करते हैं। तो ऑप्शन से आपके पास तोइज्म, ज़ोरोस्ट्रियनिज्म, पारसी रिलीजन, शिंटोइज्म या फिर जूडाइज्म। शाबाश दोस्तों, आंसर लिखें। फायर टेम्पल किस रिलीजन से ताल्लुक़ रखता है, मजहबी जगह है ये। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी। ये पारसी मज़हब की जो जगह होती है जहाँ पर पारसी लोग इबादत करते हैं, पूजा करते हैं, उन्हीं की मज़हब की जगह को, पूजा की जगह को फायर टेम्पल कहते हैं। इसी तरह जो टोइज़म है, इनकी जो वर्शिप प्लेसेस होते हैं उनको टोइस्ट टेम्पल ही कहा जाता है। अगर हम शिंटोइज़्म वर्शिप प्लेसेस की बात करें तो यूजुअली इनको शिंटो वर्शिप प्लेसेस कहा जाता है, लेकिन जो बड़े बड़े इनके वर्शिप प्लेसेस होते हैं शिंटोइज़्म में उनको जिंजा या फिर इनको मिया भी कहा जाता है। अब लास्ट में है जुडाइज़्म। आप मुझे बताइए कि इनके वर्शिप प्लेसेस को क्या कहा जाता है। नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप खुद लिखकर बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस पेपर से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेली वीडियोस, अपडेट्स, नोटिफिकेशंस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।